Hello everyone, welcome to my channel wheel of fortune double one double one. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो आज की जो वीडियो है वो Pick a card reading होने वाली है और आज का टॉपिक ये है कि आप जिनके बारे में भी सोच रहे हो या फिर आपकी जो पार्टनर है, क्या वो आपकी दिल से RESPECT करते हैं, क्या वो आपकी इज्जत करते हैं, क्या वो आपको वैल्यू करते हैं या फिर आपको फॉर ग्रांटेड लेते हैं, तो ये सब हम देखेंगे। ओके, सो आज मैंने यहाँ पे दो पाइल्स रखा है, pile number one transformation, pile number two patience. Okay, video को पॉज कीजिए, मेडिटेट कीजिए, फिर इंट्यूटिवली जो भी पाइल आपको अट्रैक्ट कर रहा है उसे आप चूज़ कर लीजिए। ये एक टाइमलेस जनरल रीडिंग है और जेंडर स्पेसिफिक भी नहीं है, तो मेल फीमेल आप दोनों ही इसे किसी भी वक्त देख सकते हो गाइस। अगर आपको पेड Personal readings करवानी है या फिर crystal stones energized blessed form में परचेस करना है for your relationship, career, abundance, healing etcetera, या लेसन्स लेने हैं तो you can contact me on my WhatsApp number. Video में भी दिख रहा होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, INSTA आईडी, ईमेल आईडी है, तो वहाँ जाके आप मुझे कांटेक्ट करके अपनी बुकिंग्स करवा सकते हो गाइस। सो चलिए अब बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। हेलो पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी पाइल वन या फिर ट्रांसफॉर्मेशन को चूज़ किया है, देखते हैं कि आप जिनके बारे में सोच रहे हो या फिर आपके जो पार्टनर है वो आपको इज्जत करते हैं कि नहीं, आपकी RESPECT करती है कि नहीं दिल से। गाइस अभी मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, सो मेरे पास रिपोर्ट नहीं है, सो मैंने ऑलरेडी कार्ड्स निकाल लिए हैं because मुझे वन हैंड से वीडियो बनाना पड़ रहा है आप लोगों के लिए। ओके, सो सबसे पहला कार्ड है हमारे पास the lovers, then we have change, उसके बाद है हमारे पास ordinariness, then we have understanding, उसके बाद हमारे पास है ace of cups, six of pentacles, the emperor in reverse, happy family, then we have third chakra archangel Chamuel. Okay guys, I hope आपको कार्ड्स अच्छे से दिख रहे होंगे। सो साइंस जो यहाँ पे है वो मैं बता देती हूँ। यहाँ पे air sign Aquarius, Libra, Gemini, fire sign Aries, Leo, Sagittarius, earth sign Virgo, Taurus, Capricorn, water sign Cancer, Scorpio, Pisces है। सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो साइंस है वो है Leo, Gemini, Aquarius, Aries, Scorpio, Pisces, Taurus, Capricorn. Okay, ये कुछ साइन सबसे ज़्यादा है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि आपके जो पर्सन है वो आपको दिल से RESPECT करते हैं कि नहीं। ओके, तो मुझे लग रहा है कि ये जो पर्सन है आपसे ट्रू लव करते हैं सबसे पहले तो, ठीक है। RESPECT से भी पहले इनका जो प्यार है आपके लिए अनकंडीशनल लव है। हो सकता है कि आप लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हों, कुछ लोगों के लिए पॉसिबल है। ओके, या फिर कुछ लोग सोलमेट्स हो सकते हो, बट किसी तरह का ये डिवाइन कनेक्शन हो सकता है। और ये जो पर्सन है आपको दिल से बहुत ज़्यादा चाहते हैं एंड आपकी दिल से बहुत ज़्यादा RESPECT करते हैं ये पर्सन। ओके, बहुत ही ज़्यादा दिल से ये RESPECT करते हैं, बहुत चाहते हैं आपको। आ, उनके लाइफ में आपकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है, चाहे आप लोग सेपरेशन में हो या इस कनेक्शन में हो, डजेंट मैटर, ओके। Because ये जो पर्सन है आपको दुआओं में मांगते हैं, इन्होंने फ्यूचर देखा है आपके साथ, ठीक है, इन्होंने प्लानिंग्स करी है, ये चाहते हैं कि फ्यूचर इनका आपके साथ ही हो, ओके। और हो सकता है कि इन्होंने एफर्ट्स डाले हैं कभी पास्ट में, या फिर अभी ये पर्सन आप दोनों के रिश्ते में एफर्ट्स डालना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आपको देना चाहते हैं जो आप डिज़र्व करते हो, जो शायद उन्होंने पास्ट में नहीं दिया था, ओके। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रही है। RESPECT तो बहुत है यहाँ पे, ओके, बट इनको सेल्फ इस्टीम इश्यूज़ है, ओके। इनको सेल्फ इस्टीम इश्यूज़ है इन द सेंस कि इन्हें ऐसा लगता है कि ये इनफ डिजर्विंग नहीं है, ओके, या फिर ये RESPECT पाने के लायक नहीं है, क्योंकि यहाँ पे द एम्परर इन रिवर्स है। तो हो सकता है कि ये जो पर्सन है अभी भी पूरे तरीके से इंडिपेंडेंट नहीं है अपने लाइफ में, ओके, एंड इस पर्सन को डिसीजन लेना नहीं आता, ये अपने अकॉर्डिंगली स्टैंड नहीं ले पाते हैं, जिनकी वजह से इनको ऐसा लगता है कि आपकी तो ये बहुत ज़्यादा वैल्यू करते हैं, RESPECT करते हैं, लेकिन शायद आप नहीं करते हो उनका, ठीक है। तो उनकी ऐसी एक पर्सपेक्टिव रही है कहीं ना कहीं, ठीक है। उन्हें ऐसा लगता है कि वो आपसे कमज़ोर हैं या फिर वो आपके लायक नहीं हैं, ओके, या फिर उन्हें कभी RESPECT नहीं मिल सकता जिस RESPECT की उन्हें तलाश है आपसे, ओके। लेकिन देखिए बहुत ज़्यादा प्यार है, प्यार के साथ ये जो पर्सन है वो चाहते हैं कि सब कुछ वो आपको प्रोवाइड करे, आपके प्रोवाइडर बने, ठीक है। तो इज्जत तो बहुत है, मुझे यहाँ पे जो चीज़ दिख रहा है इज्जत बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। मुझे लग रहा है कि पहले हो सकता है कि इनके लाइफ में ना मतलब ये बहुत कैजुअल थे, ठीक है, जहाँ पे ये डिसीजन भी नहीं लेते थे और रिलेशनशिप्स को फॉर ग्रांटेड लेना, आपकी वैल्यू ना करना, बट कुछ टाइम के बाद हो सकता है कि इस पर्सन के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन आना शुरू हुआ। हो सकता है कि जब आप लोग सेपरेट हुए तो धीरे धीरे जब आप लोग अलग होने लग गए तब इस पर्सन को रियलाइज़ होने लग गया कि एक्चुअली इनकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आ रही है, एक्चुअली क्या ये पर्सन खो रहे हैं, क्या चीज़ इनको वापस लाना चाहिए, ठीक है, और क्या चीज़ों को जाने देना चाहिए। सो ये सब चीज़ों में ये पर्सन फंस गए, ओके, एंड इस पर्सन ने बहुत कुछ रियलाइज़ किया, ठीक है। उसके बाद हो सकता है कि इन्हें ऐसा महसूस हुआ कि आप उनके ज़िंदगी का एक अनमोल हिस्सा हो विद द लवर्स, ओके। हो सकता है कि इनको ड्रीम्स दिखे हों या फिर इनको किसी भी तरीके से पता चला हो या कुछ भी रीजंस हो सकते हैं, जिसके बाद हो सकता है उनकी जो इज्जत थी आपके लिए वो और भी ज़्यादा बढ़ गई, या फिर हो सकता है कि आपने उनको हेल्प किया, ठीक है, मेंटली, फिजिकली, इमोशनली, कैसे भी करके आपने उनको हेल्प किया, चाहे डायरेक्टली हो इनडायरेक्टली हो, लेकिन उसके बाद से इस पर्सन की पर्सपेक्टिव आपके लिए बदलनी शुरू हो गई गाइस, ठीक है। और जो RESPECT था उनकी नज़रों में आपके लिए वो और भी ज़्यादा बढ़ना स्टार्ट हुआ, क्योंकि कुछ चेंजेस मुझे यहाँ पे आए दिख रहे हैं और ये जो चेंजेस आप दोनों के रिश्ते में आए हैं, आपके पर्सन के लाइफ में, थॉट्स में आए हैं, वो कहीं ना कहीं आपके फेवर में हैं। आप दोनों मैस्कुलिन एंड फेमिनिन एनर्जीज़ में हो सकते हो, एक दूसरे के ट्विन फ्लेम्स हो सकते हो, जिसकी वजह से ये जो चेंज है ये फॉर अ पॉजिटिव आउटकम है, ओके।
एंड हो सकता है कि ये जो पर्सन है, हो सकता है पहले ये बहुत ज़्यादा वर्क में फोकस थे, काम काम, पढ़ाई पढ़ाई, सारी चीज़ों में फोकस थे, फाइनेंसेस में फोकस थे, जहाँ पे ये पर्सन आपको रियलाइज़ नहीं करवा पाते थे कि उनके लाइफ में आपकी वैल्यू कितनी है। और और आप हमेशा कन्फ्यूजन में रह जाते थे कि एक्चुअल में ये जो पर्सन है मेरी RESPECT करता भी है या नहीं, करती है भी या नहीं, ठीक है, या फिर प्यार के नाम पे बस दिखावा है, ठीक है। क्योंकि हो सकता है कि इस पर्सन ने बहुत बार आपको इग्नोर किया या फिर बहुत बार बिजी रहने के कारण इसने अच्छे से रिसिप्रोकेट नहीं किया आपके साथ, तो आपको ऐसा फील हुआ कि ये पर्सन आपकी वैल्यू ही नहीं जानते, आपको RESPECT ही नहीं करते, ओके। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन ये जो पर्सन है ये आपको समझने की कोशिश फिर से करना चाह रहे हैं। हो सकता है पहले आप दोनों के बीच में अनबन होती रहती थी, तालमेल नहीं बैठ पाता था, आप दोनों की अंडरस्टैंडिंग्स लेवल बहुत अलग थे, लेकिन अब ये पर्सन आपको अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं, क्योंकि प्यार से भी ज़्यादा ये पर्सन आपकी RESPECT करते हैं गाइस, ओके। प्यार से भी ज़्यादा ये पर्सन आपकी RESPECT करते हैं, लेकिन इन्हें ऐसा डर है कि ये आपके लिए इनफ नहीं हो सकते शायद, ओके, इन्हें ऐसा लग रहा है। बट हो सकता है कि अभी की जो सिचुएशन है उस हिसाब से ये जो पर्सन है अपने वर्क में बहुत ज़्यादा फोकस्ड है एंड कुछ प्लानिंग्स आप दोनों के फ्यूचर को लेके ये पर्सन कर रहे हैं, ओके। अब हो सकता है कि आप लोग ऑलरेडी मैरिड हो, चांसेस are there कि आप दोनों ऑलरेडी मैरिड हो, ओके, और आप दोनों के किड्स हों या फिर इस पर्सन के किड्स हों, आपके किड्स हो, जो भी सिचुएशंस हैं वो ये पर्सन आपको लेकर प्लानिंग्स कर रहे हैं अपने फ्यूचर के लिए एंड उसके लिए एफर्ट्स डालने के लिए ये पर्सन तैयार हैं, क्योंकि इन्हें पता चल चुका है कि आपकी वैल्यू क्या है और ये पर्सन आपको उस चीज़ को फील करवाना चाहते हैं, ओके। तो डेफिनेटली ये पर्सन आपको बहुत RESPECT करते हैं, साथ में बहुत ज़्यादा प्यार भी करते हैं, ओके। एंड जो ये पर्सन अभी डिसीजन लेने के पावर में नहीं है, ये पर्सन बहुत जल्द आएंगे अपने पावर में और सारी चीज़ें आपको फील करवाएंगे, क्योंकि अभी इस पर्सन को सेल्फ एस्टीम इश्यूज़ भी हैं कुछ ना कुछ वजह से, ओके। हो सकता है कि आप इनसे ज़्यादा इंडिपेंडेंट हो या फिर आप इनसे ज़्यादा अच्छे हो किसी भी तरीके से, ठीक है, तो इनको इन्फीरियर कम्प्लेक्सिटी आती है, लेकिन स्टिल ये पर्सन इस चीज़ से ओवरकम करेंगे एंड ये पर्सन आपकी तरफ आकर आपको रियलाइज़ करवाएंगे कि इनके दिल में कितना ज़्यादा शिद्दत और प्यार है आपके लिए, ओके। सो ये चीज़ डेफिनेटली यहाँ पर होगा। जो नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है सिक्स, दो बार आया है, हो सकता है डबल सिक्स ट्रिपल सिक्स आपको दिखते हों, ठीक है। One four ten eight four four भी दो बार आया है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे यहाँ पे फोर है, तो बहुत रिपीटेटिव एंजेलिक नंबर्स हो सकते हैं आप लोगों को दिखते हों। Number thirty seven eight nine eleven twelve thirteen fifteen six, okay. जो लेटर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो हो सकते हैं V M P Y S K A D E B, okay guys. So guys ये थी आप लोगों की रीडिंग। I hope आप लोगों को पसंद आए। अगर पसंद आए, रेजोनेट हुई है तो please do like comment share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय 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 वन।
हेलो पाइल नंबर टू, जिन्होंने भी पाइल टू या फिर पेशेंस को चूज़ किया है, देखते हैं कि आप जिनके बारे में भी सोच रहे हो या फिर आपके जो पर्सन है क्या वो आपकी दिल से इज्जत करते हैं, RESPECT करते हैं कि नहीं। ओके गाइस, सो अभी मेरे पास ट्राइपॉड नहीं है, सो मैंने ऑलरेडी कार्ड्स निकाल लिया है। ओके गाइस, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला कार्ड है हमारे पास राइपनेस, ओके, उसके बाद हमारे पास है possibilities, then we have the burden, इसके बाद हमारे पास है breakthrough, then we have five of swords, page of cups, king of swords, the thinking man, anxiety. Okay guys, so guys जो साइंस आपके या फिर आपके पर्सन के हो सकते हैं वो है यहाँ पे earth sign Virgo, Taurus, Capricorn, fire sign Aries, Leo, Sagittarius, air sign Aquarius, Libra, Gemini और पाइशियस। ओके, वाटर साइन में पाइशियस की एनर्जीज आ रही है गाइस। सो आपके पर्सन आपकी दिल से RESPECT करते हैं कि नहीं? तो सबसे पहला चीज़ जो मुझे ये दिख रहा है, आपके पर्सन की जो पर्सोना पर्सनैलिटी है वो इगोइस्टिक है, डोमिनेटिंग नेचर की है, सिर्फ अपने बारे में सोचना, selfish kind of, self centred kind of, okay. And हो सकता है उनके लाइफ में बहुत सारे प्रॉब्लम्स चलते हो related to their career, related to their personal life, related to anything. Okay, हो सकता है ये पर्सन सफ़र करते हैं अपने खुद के लाइफ में, खुद की ज़िंदगी में। ओके, एंड इनकी कुछ ऐसी नेचर है। ओके, सो ये जो पर्सन है आपकी RESPECT करते हैं क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि आप जो हो बहुत ज़्यादा बोल्ड हो, बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, आपके अंदर बहुत ज़्यादा पेशेंस है। ओके, आप एक से दो चीज़ों को अच्छे से हैंडल करते हो। मे भी हो सकता है कि आप लोग ऑलरेडी कुछ बिजनेस या सेल्फ एम्प्लॉयमेंट में हो या फिर कुछ यूट्यूबर हो या कुछ कर रहे हो अपने लिए, ओके, जिससे आपको नेम फेम मिल सकता है। तो ये जो पर्सन है आपको RESPECT करते हैं इस वजह से कि आपके अंदर की जो क्वालिटीज़ हैं, ओके, आपकी क्वालिटीज़ को देखकर ये पर्सन आपकी RESPECT करते हैं। बट जब इमोशनल वे में अगर मैं बात करूं कि दिल से जिसे हम अपनापन सा महसूस करवाते हैं, वैसे सिचुएशंस की मुझे यहाँ पे कमी दिख रही है, क्योंकि ये जो पर्सन है RESPECT तो करते हैं लेकिन अपने बारे में ज़्यादा सोचते हैं, ठीक है। तो अगर ये आपको दिल से RESPECT भी करते हैं तो इनको नहीं लगता है कि उनको जताना चाहिए कि ये आपके लिए क्या फील करते हैं, इनकी पर्सपेक्टिव क्या है आपके लिए। ओके, और हो सकता है कि इनके लाइफ में कुछ बर्डन स्ट्रेस रहते हैं जिनकी वजह से ये किसी और पे फोकस करना ही नहीं चाहते, ठीक है। तो इनको मतलब फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं कर रहा है, ठीक है। और इनको मतलब थोड़ी सी हिचकिचाहट भी हो सकती है ओके लाइक सोचते बहुत हैं आपको लेकर ये पर्सन लेकिन इस पर्सन के अंदर भी क्लैरिटी नहीं है कि आप कि ये दिल से RESPECT करते हैं कि नहीं, ठीक है? लेकिन करते ज़रूर हैं, लेकिन इमोशनल वे में नहीं करते हैं। एज एन इंडिविजुअली आपको एडमायर करते हैं, पसंद करते हैं आपकी क्वालिटीज़ की वजह से, बट एज अ लवर अगर कहूँ तो इस पर्सन की जो मेंटालिटी है वो बस खुद के लिए है, ठीक है? बस सेल्फ सेंटर्ड रहना, अपने बारे में सोचना। तो अगर रिलेशनशिप के अकॉर्डिंग आप देख रहे हो तो द आंसर इज़ नो, लेकिन अगर एज अ ह्यूमन बीइंग आप देखना चाह रहे हो तो येस, RESPECT ये करते हैं आपकी क्वालिटीज़ को, आपकी पर्सनैलिटी को, लेकिन लव, इमोशंस ये सब में ये जो पर्सन है इतना ज़्यादा नहीं सोचते हैं, इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं करते हैं आपके प्यार का या आपके इमोशंस का, आपके टाइम का, ओके? क्योंकि ये हो सकता है अपने लाइफ में बिजी रहते हैं, अपने लाइफ में स्टक रहते हैं, ओके? तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे दिख रहा है। हो सकता है कि आपने बहुत ज़्यादा पेशेंस रखा है इस पर्सन के लिए, हो सकता है कि आप सिंगल मदर हो सकते हो या फिर हो सकता है मैरिड हो इनके साथ, या सिचुएशंस कैसी भी हो सकती है। हो सकता है कि आपने फ्यूचर देखा था इन्हीं के साथ, आपने बहुत ज़्यादा पेशेंस रखा और आपको लगा कि पेशेंस के साथ सब बदल जाएगा, ओके? बट ये जो पर्सन है, ये पर्सन हमेशा सोचने में ही बिजी हो जाते हैं, ठीक है? सोचते हैं तो सोचते रहते हैं, फिर आगे नहीं बढ़ पाते हैं, ओके? और ये पर्सन आपको लेके इतना ज़्यादा सोचते हैं जिसकी वजह से इनको खुद को क्लैरिटी नहीं मिलती है कि एक्चुअल में ये आपके लिए कैसा फील करते हैं, ठीक है? इनको ऐसा वाइब्स आता है। कुछ लोगों के लिए लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन ये हो सकता है, जिसकी वजह से भी हो सकता है कि RESPECT करने का या इमोशंस की कमी थोड़ी बहुत यहाँ पर है, जहाँ पे ये जो पर्सन है हो सकता है कि कभी मिले ही नहीं हो आप इस पर्सन से। सो ये जो पर्सन है वो अपने बारे में ही सोचते रहते हैं, वो सोचते हैं कि मिलके कुछ होगा, मिलके कुछ होगा, तो फॉर ग्रांटेड लेते हैं थोड़ा बहुत, या फिर इतना तो नहीं सोचते हैं कि इस कनेक्शन को, इसके इमोशंस को वैल्यू करना चाहिए कि नहीं चाहिए। सो ऐसी थॉट प्रोसेस मुझे यहाँ पे दिख रही है। ऑल्सो ये जो पर्सन है बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है, ठीक है? तो जिसकी वजह से मैंने कहा कि RESPECT करते हैं आपको इंडिविजुअल की तरह, लेकिन अगर प्यार मोहब्बत में आपकी इमोशंस को RESPECT करने की बात आती है तो ये पर्सन जो है थोड़े से हिचकिचा जाते हैं, ठीक है? ये पर्सन एक सॉलिड वे में उस चीज़ को फील नहीं कर पाते हैं, उस तहत तक नहीं जा पाते हैं, ओके? क्योंकि इनके लाइफ में इंस्टेबिलिटी है जिससे वो निकलना चाह रहे हैं, खुद परेशान रहते हैं वो, ठीक है? तो अपने परेशानी के साथ साथ ये दूसरे के इमोशंस ये सबको ऐड नहीं करना चाहते। अब ये इनकी चॉइस हो सकती है किसी भी तरीके से, कुछ बर्डन्स इनके लाइफ में हो सकते हैं जिनकी वजह से ये बाकी चीज़ों में ध्यान देना चाहते ही नहीं हैं, ये किसी बारे में सोचना ही नहीं चाहते हैं, ठीक है? तो RESPECT आपकी करते हैं, लेकिन अगर इमोशनल वे में रिलेशनशिप की, अगर आपकी प्यार की इज्जत मैं कहूँ तो नहीं, ठीक है? तो ये पर्सन उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं आपके प्यार को, ठीक है? उतना ज़्यादा ये पर्सन रियलाइज़ नहीं करते हैं क्योंकि इनकी जो माइंडसेट है वो ऐसी है कि चाहे कोई भी मुझे कुछ कह ले, मेरा जो मानना है, मेरे जो एथिक्स हैं, मेरे जो लॉजिक्स हैं, मैं उसके अकॉर्डिंग ही चलूँगा, ओके? तो ये चीज़ मुझे यहाँ पे डेफिनेटली दिख रही है, ओके गाइस।
यस, तो जो नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है forty six, five one, eighteen, six two, nine, seven, eleven, twelve, eighteen, nineteen, twenty eight, twenty seven, forty four, thirty eight, ninety two. Okay, and जो लेटर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो है O P S T Z A M B K C. Okay guys, so guys ये थी आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोगों को पसंद आए। अगर पसंद आए, रेजोनेट हुई है तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, बाय टू।